रविवार 26 नवंबर को बिहार की उपमुख्यमंत्री तेजस्पी यादो ने दर्भंगा में नोनिया समाज महासमेलन में उपमुख्यमंत्री तेजस्पी यादो ने कारिक्रम में आए लोगों से कहा लड़ाई दंगा फसाद नहीं अब तो यूपी के लोग आते हैं तो कहते हैं कि वहां के मुख्यमंत्री बाबा है उखाली घंटी बजवा देंगे लेकिन नौकरी लेने बिहार ही आना पड़ रहा है घंटी बजाने से कवनो पेट भरे वाला है इसलिए आप सब लोग अफवाहों पर मत रहिए तेजस्वी आदो दरभंगा मेडिकल ग्राउंड में आयोजित कारेक्टर में बोल रहे थे तेजस्वी आदो ने टीका और भगवा का नाम लेकर बीजेपी पर तंज कस्तेवे कहा मंदिर मस्जित से पेट नहीं भरता है ठीक है आस्था है भगवान है भगवान का पात चाहिए लेकिन पूजा पात दिखावे के लिए नहीं होना चाहिए ये सब दिखावटी करती हैं दिल में भगवान होना चाहिए मन में भगवान होना चाहिए असली शद्धा यहीं होती है जूट का टीका लगाकर भगवा पहन लेने और हेहे होहो करने से नहीं होता ह बिहार में हुई जातिय गर्णा की चर्चा करते हुए तेजस्वी आदो ने कहा कि हम लोगों की शुरू से यह मांग रही थी हर जाती में लोग गरीब हैं और सब के लिए योजनाय चलाई जा रही है तेजस्वी ने कहा कि जब वो विरोधी दल की नेता थे तो इसको लेकर प्रस्ताव रखा था नितीश कुमार ने बातों को सुना था 84-85 प्रतिशत पिछड़ा और अती पिछड़ा का आँकड़ा अब सामने आ गया है जो भी डेटा मिला है उसके तहट जो पिछड़े हैं उन्हें मुख्यधारा में लाने की कोशिश की जाएगी उसलिए आप सब लोग इनके अफ्राओं को मत लिएगे मंदिर महजीद से पेट नहीं बरता ठीके आस्था है भगवान है भगवान का शिवाद चाहिए आप पूजा पाठ कुना दिखावती नहीं होना चाहिए लेकिन इस अब दिखावती करता है दिल में भगवान होने चाहिए मन में भगवान होने चाहिए अस्थावाई होती है कोनो जुटाओं के ठीके लगाते भगवा वहें के घरने चला है यह बाक समझना चाहिए